नमस्कार, Cnews Bharat में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ ऋचा सिंह। सनातन धर्म के लोगों के लिए पितृपक्ष की पूजा यानी श्राद्ध का विशेष महत्व है। श्राद्ध शब्द श्रद्धा से बना है, जिसका अर्थ है पितरों के प्रति श्रद्धा प्रकट करना। शास्त्रों के अनुसार समय-समय पर श्राद्ध करने से वंश आगे बढ़ता है। परिवार का हर सदस्य पैसों से लेकर सभी सुख सुविधाओं से संतुष्ट रहता है। हालांकि श्राद्ध पूजा के कई नए नियम भी हैं जिनका पालन न करने पर पूजा का पूर्ण फल प्राप्त नहीं होता। मान्यता है कि श्राद्ध की पूजा केवल पुरुषों को ही करनी चाहिए, महिलाओं को श्राद्ध की पूजा से दूर रखा जाता है। लेकिन कुछ विशेष परिस्थितियों में महिलाएं श्राद्ध पूजा कर सकती हैं। आज हम आपको इसी बारे में बताएंगे कि कब कब महिलाओं को श्राद्ध पूजा करने से पाप नहीं लगता है। शास्त्रों में श्राद्ध की पूजा करने का अधिकार केवल पुरुषों को दिया गया है। पिता का श्राद्ध उसके पुत्र को ही करना चाहिए। पुत्र के ना होने पर पौत्र, प्रपौत्र, पुत्री का पुत्र या भतीजा भी श्राद्ध कर सकता है। इसके अलावा सगा बेटा ना होने पर गोद लिया पुत्र भी अपने पिता का श्राद्ध कर सकता है। यदि किसी के कुल में एक भी पुत्र नहीं है तो ऐसी परिस्थिति में महिला श्राद्ध कर सकती है। जिनका आपको श्राद्ध करना है उनका यदि कोई बेटा नहीं है तो ऐसे में पत्नी अपने पति की आत्मा की शांति हेतु श्राद्ध कार्य कर सकती है। इसके अलावा कुल की विधवा स्त्री भी पितरों की शांति के लिए श्राद्ध कर सकती है, लेकिन अविवाहित कन्याओं को श्राद्ध नहीं करना चाहिए। जिन लोगों के पति या पुत्र की सेहत अच्छी नहीं है पर वो जीवित हैं तो ऐसी परिस्थिति में उनके हाथ को स्पर्श करके विवाहित महिलाएं श्राद्ध कर सकती हैं। गौरतलब है कि घर की मुख्य महिलाओं को ही हमेशा श्राद्ध करना चाहिए, लेकिन इस दौरान घर की महिलाओं को कुछ खास बातों का ख्याल रखना चाहिए, वरना आपके पूर्वज आपसे नाराज हो सकते हैं। जैसे पितृपक्ष में महिलाओं को शाम के समय दिया जरूर जलाना चाहिए। पितृपक्ष में रोजाना एक दिया दक्षिण दिशा की तरफ करके घर के बाहर रख दें। पितृपक्ष में घर परिवार में वाद विवाद ना करें। महिलाएं मासिक धर्म के दौरान श्राद्ध तर्पण का खाना ना बनाएं। पितृपक्ष के दौरान शाम के समय घर में झाड़ू या अन्य साफ सफाई का कार्य ना करें। पितृपक्ष में हर दिन जब भी खाना बनाएं उनमें से एक हिस्सा पहले ही निकालकर पितरों के नाम से गाय को जरूर खिला दें। जिस भी दिन पितृपक्ष या श्राद्ध या तर्पण की तिथि हो उस दिन पितरों की पसंद का खाना ही बनाएं।
जाहिर है पितृपक्ष को ही श्राद्ध कहा जाता है। हर साल भाद्रपद माह की पूर्णिमा तिथि के दिन से श्राद्ध के खास दिनों का प्रारंभ होता है। हिंदू पंचांग के मुताबिक साल 2024 में पहले श्राद्ध की पूजा 17 सितंबर को की जाएगी। पितृपक्ष की पूजा मात्र एक दिन ही नहीं की जाती है, बल्कि ये कई दिनों तक लगातार की जाती है, जिसका समापन आश्विन मास की अमावस्या की तिथि के दिन होता है। इस साल ये तिथि 2 अक्टूबर 2024 को, यानी इसी दिन पितृपक्ष का समापन होगा। खैर, इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए cnews bharat. हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।